हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। मैं Saima Khalil. आज की वीडियो में मैं बना रही हूँ सेब का मुरब्बा। सेब जो कि हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। सेब में भरपूर विटामिन्स पाए जाते हैं। सेब में फ़ाइबर, आयरन भरपूर मिकदार में पाया जाता है, जो कि हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सेब हमारी बॉडी में खून की मिकदार को बढ़ाता है। सेब हमारी इम्यूनिटी पावर को बरकरार रखता है। सेब हमारे वज़न को कम करता है। सेब हमें हर किस्म की हार्ट डिजीज़ से बचा के रखता है और फुल तवानाई बख्शता है, ठीक है। सेब को हम किसी भी तरह से खाएं, काट के खाएं या जूस बना के पिएं या फिर सेब का मुरब्बा बना के खाएं, सेब हमारे लिए हर तरह से फ़ायदेमंद है। तो आज मैं बना रही हूँ सेब का मुरब्बा और आप लोगों के साथ सेब का मुरब्बा बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। चलें जी, तो मुरब्बा बनाने के लिए मेरे पास यहाँ पर दो किलो सेब हैं, थोड़ा सा नमक है, चार अदद छोटी इलायची, फूड कलर और चीनी। बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम सेब को छील लेंगे और जो मैंने पानी एक बॉल में लिया है, जो हमारे पास नमक है, वो इसमें डाल देंगे। जब हम सेब छील कर इसमें डालेंगे तो सेब जो हैं वो काले नहीं होंगे। अगर हम पानी में नमक नहीं डालेंगे, सेब जो है ऐसे ही रखेंगे तो सेब जो हैं वो काले हो जाते हैं। छीलने के बाद फ़ौरन से सेब काले हो जाते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सेब जो हैं वो मैंने सारे छोटे-छोटे साइज़ में लिए हैं। इस तरह के सेब जो हैं वो मुरब्बे के लिए बहुत ही बेस्ट रहते हैं और हमें मुरब्बा बनाने के लिए इस तरह के सेब लेने चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैंने सारे सेब जो हैं वो छील लिए हैं। नमक डालने से आप देख सकते हैं इनका कलर एकदम वाइट है। अब हम इनको बॉयल कर लेते हैं। बॉयल करने के लिए मैंने यहाँ पर एक लीटर पानी लिया है। तो हम इनको सिर्फ पाँच मिनट के लिए बॉयल करेंगे। ज़्यादा सेब को गलाना नहीं है क्योंकि फिर ये जो है वो घुल जाएंगे। तो इनको सिर्फ हमने पाँच मिनट बॉयल करना है और चूल्हे का फ्लेम भी मीडियम रखना है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर पाँच मिनट के बाद। चलें, यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम देख लेते हैं ढक्कन उठा के और इस तरह से इनको देख लेते हैं कि सेब हमारे जो इनका कलर भी चेंज हो गया है और थोड़े-थोड़े जो हैं वो गल भी गए हैं, ठीक है। अभी हम इनको इस तरह से एक छन्नीदार चाबी में निकाल लेंगे ताकि इनका जो पानी है वो एक्स्ट्रा निकल जाए।
अब जो मेरे पास पानी बच गया है इसी में मैं चीनी डालूँगी, क्योंकि इसमें जो है हमारे जो सेब बॉयल किए हैं तो उनके विटामिन्स जो हैं वो इसमें हैं। अब हम इसमें चाशनी बनाएंगे, ठीक है। मुरब्बे के लिए चाशनी बनाएंगे। मैंने चीनी डाल दी है, फूड कलर डाल दिया है, जो मेरे पास इलायची थी वो डाल दिया है। अब जो सेब बॉयल किए हैं इनके ऊपर हम इस तरह से फॉक से छोटे-छोटे होल कर लेंगे ताकि चाशनी जो है वो सेब के अंदर तक जा सके और मुरब्बा हमारा जो है वो मीठा मीठा बने। अब यहाँ पर चाशनी तैयार हो गई है, आप देख सकते हैं अच्छा सी थिक हो गई है, चीनी मेल्ट हो गई है इसमें। तो अभी इसमें हम सेब डाल देते हैं, ठीक है। सेब जो है इनको हमने बॉयल किया हुआ है, तो इनको जो है डालने के बाद हल्के हाथ से हमने इस तरह से चाशनी में मिक्स करना है, हिलाना है ताकि सारे सेब के ऊपर चाशनी जो है वो अच्छे से लग जाए। अलट पलट करके इनको जो है चाशनी में मिक्स करना है और इसी तरह से स्पैचुला की मदद से करेंगे, वरना हमारे जो सेब हैं वो घुल सकते हैं, ठीक है, घुल जाएंगे चाशनी में। तो सारे सेब पे इस तरह से अच्छी तरह से चाशनी लग गई है, इनको मैंने मिक्स कर दिया है सारे। और अब जो है इनको कवर कर देंगे। कवर करने के बाद इनको पाँच से सात मिनट तक इनको चाशनी में पकने देंगे, ठीक है। चलें, यहाँ पर सात मिनट हो गए हैं, हमारे जो सेब हैं वो चाशनी में पक चुके हैं और चाशनी इनमें अच्छी तरह से रच बस गई है, अच्छे से ये थिक भी हो गए हैं, मीठे मीठे लग रहे हैं, ठीक है। दिखने में बहुत ही खूबसूरत और बिल्कुल परफेक्ट हमारा मुरब्बा जो है वो तैयार है। अब इसमें मैं लेमन जूस डालती हूँ। दो लेमन का मैंने जूस निकाल लिया था। लेमन जूस डालने का मतलब है कि जो हमारी चाशनी है वो ठंडी होने के बाद भी जमेगी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली हमारा जो सेब का मुरब्बा है वो तैयार हो गया है, मैंने उतार लिया है चूल्हे से। अब इसको हम डिश आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक प्लेट ली है, इसमें निकाल लेंगे सारे सेब। आप देख सकते हैं कि सेब का मुरब्बा जो है वो दिखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। हमारे जो सेब हैं वो अच्छी तरह से गल गए हैं, पक गए हैं, मीठे मीठे, ठीक है। तो सारे सेब इस तरह से निकाल लेंगे। जितना ये दिखने में खूबसूरत है इतना ही खाने में yummy होता है, ठीक है। तो आपने देखा है कि सेब का मुरब्बा बनाने में भी कितनी जल्दी बन जाता है और कितना आसान है, ठीक है। कोई मुश्किल नहीं है, इसको आसानी से हम घर पर बना सकते हैं। और सेब के फ़ायदे तो मैं आपको वीडियो के शुरू में बता चुकी हूँ। और सेब का जो मुरब्बा है ये जो है हमारे लिए एक ताकत का ख़जाना है, ठीक है। तो रोज़ाना एक जो पीस है हम अगर दूध के गिलास के साथ खाते हैं तो इसमें बहुत सारी ताकत तवानाई हमें मिलती है, ठीक है। बच्चों को भी खिलाना चाहिए, हमें ख़ुद भी खाना चाहिए। तो फाइनली आपने देखा है कि सेब का मुरब्बा हमारा बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही मज़ेदार बना है, दिखने में भी बहुत खूबसूरत कलर है इसका, ठीक है। और सेब जो हैं वो हमारे अच्छे से अंदर तक गल गए हैं, मीठे मीठे जो हमने होल किए थे चाशनी इनके अंदर तक रच बस गई है। एक सेब जो है मैं यहाँ पर आपको तोड़ के दिखाती हूँ।
इसका जो पीस है आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है। और इसको जो है मैं आपको काट के दिखाती हूँ कि ये कितना सॉफ्ट बना है, ठीक है, देख सकते हैं। तो सेब का मुरब्बा जो है हम बनाकर सेव कर सकते हैं। इसको जो है हफ्ते भर के लिए हम फ्रिज में रख के खा सकते हैं, ठीक है। तो बनाना कोई मुश्किल नहीं है, हफ्ते के बाद फिर बना लिया, ठीक है। अब यहाँ पर आपने जो है सेब का मुरब्बा बनने की रेसिपी शुरू से लेके आखिर तक देखी है। अगर आपको मेरा तरीका पसंद आए तो आप भी ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।